भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह का गाना गांव के दशहरा। जी हाँ, जब ये गाना कल ही आया था तभी हम क्या था कि ये गाना पवन सिंह का बहुत ही खूबसूरत गाना है और इस गाने को पहले रिलीज होना चाहिए था और इस गाने ने अपनी खूबसूरती के बल पर ही नंबर फाइव की ट्रेंडिंग हासिल की है। म्यूज़िक में ये नंबर नाइन पे चल रहा है और यूट्यूब ट्रेंडिंग में फाइव पे चल रहा है। हो सकता है वीडियो आते आते तक ऊपर नीचे ट्रेंडिंग हो जाए, लेकिन पवन के फैंस के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, पंद्रह लाख व्यूज़ के साथ ये गाना अभी भी बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और बढ़ना भी चाहिए। पवन सिंह ने इस नवरात्रि बहुत ही बेहतरीन गाने लाए। ये देखने की बात यह है कि पवन सिंह ने जितने भी गाने लाए इस बार सारे बड़े चैनलों से लाए और अब पवन सिंह का एक और गीत आएगा, उसके बाद पवन सिंह का कोई भी गीत नवरात्र का नहीं आने वाला है। और आपको बता दें, पवन अपने गीतों को लेकर वैसे भी पहले से ही सिलेक्टिव थे, इस बार वो कुछ ज़्यादा ही सिलेक्टिव हो गए हैं। अब पवन सिंह तैयारी कर रहे हैं अपने बॉलीवुड सॉन्ग के लिए और उसके बाद उनका छठ का सॉन्ग आएगा। जी हाँ, ऐसा फिर से कहा जा रहा है कि छठ सॉन्ग इस बार भी पवन सिंह का नहीं आने वाला, लेकिन आप धैर्य रखिए, आएगा, ज़्यादा सॉन्ग नहीं आएगा, लेकिन छठ का सॉन्ग आएगा, क्योंकि पिछले साल भी पवन सिंह के छठ का सॉन्ग नहीं आया था। अब आगे बढ़ते हुए हम आपको ये बता देते हैं कि पवन सिंह के गानों में जो बॉलीवुड वाला सॉन्ग आने वाला है, कहा जा रहा है कि बहुत ही बड़े चैनल से आने वाला है और इस गाने के लिए पवन सिंह बड़ी जोर शोर से तैयारी भी कर रहे हैं। तो जितने भी पवन के फैंस हैं, अगर नवरात्र के गानों से उनका जी भरेगा, वैसे ही उनके बॉलीवुड सॉन्ग भी आकर आपका फुल टू एंटरटेन करेंगे। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।